नमस्कार साथियों, और कुछ कारण से जो है ना हमारा करंट अफेयर्स लेट चल रहा है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जब तक एडमिट कार्ड आएगा तब तक आपके जितने करंट अफेयर्स होते हैं जो एग्जामिनेशंस में पूछे जाने के चांसेस हैं, खास करके B P S C sixty seven की बात कर रहा हूँ मैं, या और सी डी पी ओ की भी, तो उससे पहले मैं सारे करंट अफेयर्स को निश्चित ही ख़त्म कर दूंगा। अगर ना ख़त्म करूं तो आप रेगुलर वे में मुझसे डिमांड करने लगना, मैं ख़त्म करके ही रहूँगा, क्योंकि एक तरीके से है ना, मैं क्या बताऊँ, यकीन दिलाता हूँ, प्रॉमिस नहीं करूँगा, प्रॉमिस क्योंकि तोड़ने के लिए किए जाते हैं तो मैं प्रॉमिस नहीं करूँगा, लेकिन मैं यकीन दिलाता हूँ कि पूरे करंट अफेयर्स जो हैं, इतने करंट अफेयर्स करा दूंगा कि आप तीस क्वेश्चंस में को लगभग लगभग है ना, आप जब देखेंगे तो आपको यकीन होगा कि नहीं ये इसको तो हमने पढ़ रखा है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस बनते हैं उसको लेते हैं, चूँकि मेरा इंटरेस्ट है तो मेरे लिए एक, ये एंजॉयमेंट है एक तरीके से, आप भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए कुछ और बता, बात बता दूं कि अभी बिहार के एक और प्लेयर ने गोल्ड जीता है, कुछ और प्लेयर्स और गोल्ड जीतेंगे। अब अवनी जो है ना वो समापन समारोह, समारोह में ध्वज उठा के चलेगी, ठीक है, ये तो घोषणा हो गई। और इसके सबसे पहले ये जो पैरालंपिक्स है उसमें कौन ध्वजवाहक थे इसको देख लेंगे, और लास्ट में कौन जो ध्वज उठाएगी उसको देख लेंगे, और जो क्वेश्चंस बनते हैं ना उसको लास्ट में डिस्कस करेंगे। रोज़ बॉल बाय बॉल कमेंट्री करने का बेनिफिट नहीं है, बाद में क्या है कि रोज़ मैं एक ही चीज़ को बताऊं तो उसका बेनिफिट नहीं है। या तालिबान कंधार के विषय में लोग बोलते हैं सर कुछ बनाइए कुछ बनाइए, वो भी देखिए एग्जामिनेशंस में नहीं आएगा। एक तरह से आप मनोरंजन के तहत उसको ले रहे हैं तो अलग बात है, नहीं तो जो काम की चीज़ें हैं ना मैं बस इस चैनल पे वही बताऊंगा। चलिए तो देखते हैं। केंद्र सरकार ने समूह ग की नौकरियों में कितने नए खेलों को शामिल कर उनको स्पोर्ट्स कोटा के तहत नौकरी देने की घोषणा की है? तो अब बीस नए खेल जो है इसमें जोड़े जाएंगे। कितने खेल जो, जोड़े जाएंगे? बीस नए खेल इसमें जोड़े जाएंगे। आगे देखते हैं। बिग बॉस तेरह के विजेता सिद्धार्थ शुक्ल का निधन कितने वर्ष की उम्र में हो गया? चालीस वर्ष की उम्र में हार्ट अटैक से इनका डेथ हो गया है। ये तो शायद नहीं पूछा जाए किसी एग्जाम में, लेकिन क्या मालूम कोई एग्जाम्स ऐसे होते हैं एसएससी या बीएसएससी में, इस तरह के क्वेश्चंस उनके लिए फेवरेट होते हैं। आगे देखते हैं, किस राज्य सरकार ने इनोवेशन मिशन पंजाब की शुरुआत की है? तो ये किया है पंजाब सरकार ने, जाहिर सी बात है नाम से ही पता है। केंद्रीय आयुष मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में विज्ञान भवन में Y break mobile application launch किया है। तो ये हैं सर्बानंद सोनोवाल। आप मुझे बताइए कि सर्बानंद सोनोवाल को कौन सा मंत्रालय दिया गया है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, बहुत सिंपल है। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर ओरंग राष्ट्रीय उद्यान करने की घोषणा की है? तो ये की है असम सरकार ने। आईआईटी रोपड़ और कानपुर के वैज्ञानिक और किस विश्वविद्यालय के प्रबंधन अध्ययन संकाय द्वारा विश्व का पहला plant based smart air purifier विकसित किया गया है? तो ये किया गया है दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा।
एनपीसीएल के अनुसार इस वर्ष किस महीने में यूपीआई के तहत 3.55 बिलियन का लेन देन दर्ज किया गया है? तो ये अगस्त में दर्ज किया गया है यूपीआई की जगह। किस विश्वविद्यालय की रिपोर्ट के मुताबिक मुताबिक वायु प्रदूषण के कारण भारतीयों का जीवन नौ वर्ष तक कम हो सकता है? तो ये बोला है शिकागो विश्वविद्यालय ने। भारत सबसे प्रदूषित, भारत के शहर सबसे प्रदूषित शहरों में से हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। जम्मू कश्मीर के अलगाववादी नेता सैयद अली शाह गिलानी का कितने वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वो इक्यानवे साल की उम्र में उनका जो है वो निधन हो गया है। आगे देखते हैं कि राज्यसभा के पूर्व सांसद और किस पेशे से संबंधित चंदन मित्रा का पैंसठ साल की उम्र में निधन हो गया, तो वो पत्रकार थे। और एक चीज़ और बता दूं कि chief justice of India Ramana ने देश के हाई कोर्ट में चौरासी जजों के अपॉइंटमेंट की अनुशंसा की है। सरकार ने उसको मान लिया है और सरकार को उन्होंने धन्यवाद भी दिया है। अभी हाल फिलहाल उन्हें, उन्होंने हाई कोर्ट में जजों की नियुक्ति की थी। कितने जजों की नियुक्ति की थी ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि मैंने अभी सेशन में इसके बारे में डिटेल से बात की थी। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले दिन। धन्यवाद।